baijnath गोमती नदी में bageshwar जिले में कुमाऊं प्रभाग में बसा एक छोटा सा शहर है। यह स्थान अपने प्राचीन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है, जिन्हें uttrakhand में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों के रूप में मान्यता दी गई है। baijnath को भारत सरकार की svadesh dardshan योजना के तहत कुमाऊं में shiv heritage circuit से जोड़े जाने वाले चार स्थानों में से एक के रूप में चुना गया है। baijnath, जिसे तब कार्तिकेयपुरा के नाम से जाना जाता था, अब यह स्थान baijnath के नाम से जाना जाता है। क्षेत्र का पहला स्थायी बंदोबस्त करवीरपुर या करबीरपुर नामक एक शहर था। इस शहर के खंडहरों का इस्तेमाल katyuri raja नरसिंह देव ने क्षेत्र में अपनी राजधानी स्थापित करने के लिए किया था। तेरहवीं शताब्दी में राज्य विघटित होकर आठ विभिन्न रियासतों को जन्म दिया। katyuri राजाओं के वंशज 1565 तक अल्मोड़ा के राजा बालो कल्याण चंद ने baijnath को कुमाऊं में मिला लिया। यह 1901 में 148 की आबादी वाला एक छोटा सा गांव था, जो अपने मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इसे कुमाऊं katyuri raja ने लगभग 1150 ईस्वी में बनवाया था। यह baijnath मंदिर baijnath में घूमने के लिए सबसे महत्वपूर्ण स्थानों में से एक बारहवीं शताब्दी में निर्मित ऐतिहासिक और धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण मंदिर है। मंदिर का महत्व इसीलिए है क्योंकि हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव और पार्वती का विवाह गोमती नदी और गरुड़ गंगा के संगम पर हुआ था। चिकित्सकों के भगवान शिव वैद्यनाथ को समर्पित baijnath मंदिर वास्तव में शिव, गणेश, पार्वती, चंडिका, कुबेर, सूर्य और ब्रह्मा की मूर्तियों के साथ katyuri राजाओं द्वारा निर्मित एक मंदिर परिसर है। मुख्य मंदिर जिसमें मां पार्वती की एक सुंदर मूर्ति है, जो काले पत्थर में तराशी गई है। ऐसा माना जाता है कि इसे katyuri राजाओं ने एक ही रात में बनवाया था।
Baijnath कैसे पहुँचें? निकटतम हवाई अड्डा पंतनगर हवाई अड्डा है, जो baijnath से 180 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। baijnath के लिए अल्मोड़ा मार्ग पर आसानी से कैब या बस ले सकते हैं। निकटतम रेल हेड काठगोदाम में है, जो baijnath से 150 किलोमीटर दूर है। कोई भी आसानी से कैब प्राप्त कर सकता है या baijnath की ओर बस ले सकता है। uttrakhand के सभी हिस्सों से मोटर सक्षम सड़क द्वारा अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। baijnath के लिए ऋषिकेश, काठगोदाम, अल्मोड़ा और नैनीताल से बस और टैक्सी आसानी से मिल सकती है।
For more infotainment, please like our video and subscribe to our channel The Roots and press the bell icon to get new video updates.